आपका स्वागत है और मैं हूँ सुनिल कुमार आज हम मास कम्मुनिकेशन यानि जन संचार विशाय पर तर्चा करेंगे और इस विशाय के अंतरगत हम introduction to communication को समझने का प्रयास करेंगे तो आएए चलते हैं समझने की जन संचार क्या है और introduction to communication की शुरुवात या introduction to communication कैसे होता है इस पूरे विशय को समझने के लिए हम understand human communication why to communicate, what is communication, how do we communicate, five senses of communication verbal and non-verbal communication, types of communication इन सभी विशयों के वारे में उपविशयों के वारे में चर्चा करेंगे इसके अलावा हम इस विशय पर बात करेंगे कि इनके उद्देश क्या है ये आखिर हमारे जीवन में किस तरीके से भूमिकान निभाते हैं संचार के मुख्य उद्देश क्या है संचार का आपके हमारे जीवन में सरुकार क्या है objectives में हम लोग meaning of communication state how we communicate non-verbally and verbally इसके अंदर list different types of communication discuss the meaning of interpersonal communication explain interpersonal communication and differentiate between group and mass communication एक बात यहां पर बहुत जरूरी है बताना कि पूरे उद्देश्यों के अंदर हमको यह समाजना होगा कि संचार में intrapersonal यानि की अंतरव्यक्तिक और interpersonal अंतरव्यक्तिक संचार क्या होता है विशह पे आगे बढ़ते हुए हम समझने की कोशिश करेंगे कि संचार मनुष्य के जीवन में किस तरीके से भूमिका को अदा करता है Understanding Human Communication हम आप हमारे आम जीवन में जब हम सुबा सोकर उठते हैं और जब तक हम जाकते रहते हैं हम उस पूरे दौरान में एक दूसरे से बाते करते हैं अपने आप से भी बाते करते हैं और सोने के बाद में हम लोग फिर संचार की एक विवस्ता के अंदर में जाते हैं उसके बा लेकिन फिलहाल जो बड़ी बात यहां समझने वाली है वह है कि हम संचार आखिर करते किस तरीके से हैं या किस माध्यम का प्रियोग हम संचार के लिए करते हैं exchanging our ideas with others we use two ways or methods of communication सामान्यता हम दो तरीके के सिध्धान्त पर कारे करते हैं और यही संचार के मूलभूत सिध्धान्त भी है पहला या तो हम बोल कर संचार करते हैं या किसी से बात करके संचार करते हैं या फिर हम लोग gesture, posture या अन्यमाध्यमों से संचार करते हैं we either speak and tell or we just do it without words जी हां संचार करने में वर्तमान में तो हम लोग शब्दों का प्रियोग बड़े रूप में कर रहे हैं चाहें वो हमारा social media से संवाद हो, चाहें अभी मैं बैटा हुआ आप लोगों से संवाद कर रहा हूँ चाहें आप अपने घर या परिवार में अपने बड़ों से या अपने दोस्तों से बात कर रहे हूँ हम लोग यहां पर भाशाओं का और शब्दों का प्रियोग करके संचार की विविन अवस्ताओं को करते हुए दिखाई देते हैं लेकिन वाके में संचार ऐसा नहीं था संचार के उद्गम में जब हम जाएंगे तो आदी मनुश्य पे या आदी मनुश्य के पास संचार के लिए शब्द मौजूद नहीं थे इसलिए हम लोग understanding human communication को समझने के लिए कि आखिर कर संचार क्या शब्दों से ही शुरू हुआ या फिर संचार की शुरूआद अम आखिक रूप में हुई बिना शब्दों के हुई जी हाँ ये बात बिल्कुल सही है कि शब्दों की शब्दों की या संचार की शुरूआद अरली human beings ने बिना शब्दों के साथ ही की थी अरली human beings has no words उनके पास में शब्द नहीं थे वह क्या करते थे they used expression to communicate each other वह बात करने के लिए अपने विचारों को साजा करने के लिए समवाद की इस्तिती को बहतर बनाने के लिए अपने विचारों को सिर्फ अपने भाव भंगिमाओं से या फिर body part को हिला करके हाथ को हिलाना चहरे के हाव हाव से या फिर पत्थरों पे लिखे या गुफाओं में painting करके अपने विचारों को व्यक्त किया करते थे भारत के संदर्व में अगर हम संचार को समझे और मद्धिप्रदेश या फिर अन्य गुफाओं में उकेरे गए चित्र early human communication का एक बहतर उधारण है बात यहां पर आती है कि संचार आकिर हम करते क्यों है आदी मानव ने संचार किया जब मानव सब्य हुआ और nomadic life से खाना बदोस जीवन के साथ में जैसे जैसे वह व्यवस्तित होता गया वैसे वैसे संचार का प्रारूप भी बदलता गया या फिर यूं कहें कि संचार ने मानव सब्यता को बदलने का बड़ा कारे किया अब प्रश्न बनता है कि why do we communicate तो we communicate for we communicate to inform जी हां बिलकुल सीधी सी बात है चाहें वो गुफाओं से संबाध हो चाहें हम धुआ जला करके किसी को इशारा करते हो या फिर हम अगनी जला करके इशारा करते हो सूचना देने का कारे भी अगनी करती है और संकेत देने का कारे भी अगनी करती है जैसे रसी की गांट बांद के रास्तों को बताना कि आज विभीन जगह पे विभीन तरह का कारे करम है और लोगों को उस अमुक जगह पर इखटा होना है यानि की जानकारी को साजा करना इसके अलावा मिसिन्फोरमेशन कांसल सैल बाई कन्फूज कन्फूर्म अड्वाइज टीचिंग लर्निंग रिवील पर्सूएट अक्सेप अफर्म क्लारिटी मोटिवेट क्रिटिसाइज डिनाइ एंड कन्सील कैई सारे कारे हम लोग संचार के माध्यम से करते हुए दिखाई दियते हैं क्या आप नहीं करते जरूर करते होंगे आप सुबा उठते हैं बेकफास के लिए अपनी मज़र से बोलते हैं तो ये सारी चीजे हमारी दिन्चरिया का संचार से बड़ा गहरा रिष्टा है बिना संचार के संचार के अपनी भावनाओं को व्यक्त करना मुश्किल है लेकिन बिल्कुल सही आदी मानम ने इस कारे को बहुत लंबे समय तक किया देखिए हम इस विशय पे आते हैं कि what is communication संचार कैसे किया जाता है या संचार क्या है इसको लेके बहुत सारे संचार वैज्ञानिकों ने समय समय पर विभिन प्रकार की परिभाशाओं से इसको समझाने की कोशिश की तो इस संदर में मुझे सब्चे पहली परिभासा जो ध्यान में आती है वह है communication is social interaction through messages बिलकुल संचार क्या है संचार communication is social interactions समाजिक मिलना समाज में एक दूसरे से मिलना through messages संदेश के साथ में एक दूसरे से मिलना ही संचार है या परिभाशा बहुत दिनों तक हमारे बीच में घूमती रही और वाके में हम जब एक दूसरे से मिलते हैं तो हम क्या करते हैं हम अपनी बातों को शियर करते हैं हम सूचनाओं को जानकारियों को एक दूसरे से साजा करते हैं हम ग्यान लेते हैं ज्यान बाढ़ते हैं यह सारे काम हम संचार के अंदर ही करते हैं इसके अलावा के डेविस ने भी संचार को लेके परिभाशा दी और उनका मानना था कि देखिए डेविस की परिभाशा इससे पहले की परिभाशा की तुलना में ज्यादा वैचारिक और ज्यादा समवेधानिक दिखाई देती है ऐसा क्यों? क्यों संचार तो आप और मैं शब्दों के साथ में कर सकते हैं लेकिन आप ये सोचिए कि एक हिंदी भाशी अन्य राज की भाशा अन्य दूसरे राज्यों में जाता है या साउत के किसी राज्य में जाता है जहां पे लोग हिंदी नहीं समझ सकते तो उसके पा पास भाशा है लेकिन वह अपनी बातों को उन तक नहीं पहुचा पा रहा है तो यहां पे क्या हो रही है यहां पे संचार पूरी तरीक से संबब नहीं है इसलिए डेविस कहते हैं कि communication is a process of passing information and understanding from one person to another इसलिए संचार जब संबब है या संचार जब पूर्ण है वह आप से कही गई सूचना दूसरे तक पहुचाए और दूसरा उसको पूरी तरीके से ग्रहन कर सके इसके अलाबा chapels and read संचार को परिवासित करते हैं और वह कहते हैं कि communication is any behavior that results in an exchange of meaning ये भी कुल मिला के वही बात कर रहे हैं बस इनके शब्दों में थोड़ा अंतर है communication is any behavior that results in an exchange of meaning एक अंतिम परिभाशा भी इसकी देख लेते हैं और वह है communication is sharing of experiences देखिए यहाँ पर एक बड़ी छोटी सी परिभाशा है कि communication is sharing of experiences लेकिन experience संचार के लिए या संचार इस्थापित करने के लिए जो आपके पुराने experiences होते हैं या अनुभव होते हैं उसको संचार की दुनिया में बहुत बड़ा इस्थान दिया एक model की साहिता से इसको आगे भविश्य में हम समझाने की कोशिश भी करेंगे कि संचार की पूरी प्रक्रिया में experiences किस तरीके से कारे करता है आईए अब हम चलते हैं यह समझने की communication है क्या what is communication देखिए संचार को लेके कुछ example मैं आपको बताता हूं और संचार कैसे होता है और संचार क्या है what is communication some of the examples are as follow देखिए कुछ examples के साहिता से इसको समझते हैं कि हम जब SMS के माध्यम से किसी को कोई message भेजते हैं तो वह संचार के अंदर आता है कि वर्तमान में बड़े शहरों में जहां पर एंड्रोइड फॉन्स हैं इनके अंदर इंटरनेट की सुविधा उपलब्द है वो लोग WhatsApp message पर अपने से WhatsApp messages करते हैं और लगातार एक दूसरे से टच में रहते हैं ट्विटर से पूरी दुनिया जड़ी हुई है ट्विटर से भी हम लोग दूसरे समवाद करते हैं और message का reply भी करते हैं लेकिन WhatsApp की तुलना में ट्विटर थोड़ा ज्यादा authentic दिखाई देता है Snapchat से हम लोग समवाद करते हैं महानगरों में Snapchat जो वाओ के बीच में बहुत तेजी से बढ़ता हुआ एक संचार का माध्यम है या टूल है और इन सब के लिए हमें mobile phone की जरूरत होती है या फिर laptop की या फिर desktop की तो इन सब चीज के बीच में common है संचार के लिए तक्नीक और इंटरनेट और तक्नीक और टूल्स make communication possible with the help of technology तो तक्नीक ने धीरे धीरे हमारे जीवन में एंटर किया और नब्भे के दसक के बाद तक्नीक ने संचार की दुनिया में ज्यादा बड़ा और व्यापकार किया है अब आदिन संचार में हमारे पास शब्द नहीं थे हम सिर्फ विचारों को साजा करते थे अपने भंगिमाओं से भावों से एक्स्प्रेशन से जेस्चर से पोस्चर से लेकिन बीते चार दसकों में अगर आप देखिए तो संचार के अंदर एक व्यापक त्रांती आई इ क्योंकि हमारा निजी जीवन हमारा प्रोफेशनल जीवन हमारा पूरा जीवन कहीं अगर टिका हुआ है तो संचार के उपर ही है आप किसी व्यक्ति से संवाद करते समय थोड़े हार शब्दों का प्रियोग करेंगे तो व्यक्ति आपको लेकर के एक विचार अपने अंदर में बनाएगा आपकी छवी को समझेगा कि आप किस व्यक्तित्व के धनी है या आपके अंदर क्या कमिया है क्या अच्छाईया है वहीं आप जब किसी अच्छे व्यक्ति से अच्छे से बात करेंगे तो एक अलग शवी आपकी निर्मित होगी वह सब किस व्यज़े से कि कमिनिकेट देखिये मैं वही कह रहा हूं और यही सम्झाने की कोशिष आपको करने की कोशिष कर रहा हूं की बच्छों How do we communicate? We communicate with the help of our five senses. These all five senses are including taste, touch, sight, hearing and smell to communicate. We also use nonverbal mode of communication and mostly feeling could be conveyed by different human emotions. संचार की की श्रंखला में या संचार की दुनिया में या संचार के विशय में जब हम बात करते हैं तो आप गौर कीजिए कि एक वैक्ति बिना किसी facial expressions के समवाद कर रहा है वो आपको अपनी और कम आकरसित करेगा वही एक वैक्ति अपने समस्त भाव भंगिमाओं के साथ म समवाद कर रहा है तो आप उसकी तरफ ज्यादा अट्रेक्ट होंगे या उसकी बात में ज्यादा दिल्चस्पी लेने की कोशिश करेंगे तो संचार के लिए संचार वह ज्यादा अच्छे से होता है उसको ज्यादा तवज्यों दी जाती है या फिर वह ज्यादा प्रभाव डालता है जिसको हम शब्दों के अलावा अपने अन्य संस्तिस का भी प्रियोग करें जिस संदेश को देने के लिए हम वर्वल नॉन वर्वल ठीक है उन सारे शब्दों का प्रियोग करते हुए हम लोग किसी संदेश को एक दूसरे तक पहुंचाएं प्रियोग करते हैं इसके बाद हम लोग बात करते हैं औरल कम्यूनिकेशन की औरल कम्यूनिकेशन क्या है इसको हिंदी में बोलते हैं मौकिक संदेश आफ्टर मैं डेवलेब स्पीच वी स्टार्टेड कम्युनिकेटिंग और ली जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि शुरुवात में व्यक्ति के पास में शब्द नहीं थे अच्छा शब्दों की उत्पत्ति पर अगर मैं थोड़ा सा यहां प्रकास डालूं तो शब्दों की उ कुद्पत्ती वाइब्रेशन से द्वनी से हुई तो सबस्प्ते पहले हमारे पास शब्द आने से पहले वी हमारे पास क्या आया द्वनी आई वोईस आई आवाज आई यानि कि आवाज नाम की सन्रशना सुस्टी में मौजूद थी और उसी के आधार पर उसी को लेकर के का निर्माण हुआ और शब्दों के बाद फिर भाषाओं का निर्माण हुआ और भाषा फिर बोली इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा औरल कम्यूनिकेशन इस्ट्रक्चर लेते हुए आज हमें दिखाई देता है कि आफ्टर मैं डेवलेब्स पिच्ड विस्टरट कम्यूनिकेशन औरली औरल कम्यूनिकेशन इंप्लाइज अम्मूनिकेशन त्रू माउथ जिया हम जो भी मौकिक संचार करते हैं वह अपने मुद्व द्वारा करते हैं बोल के करते हैं और यही सब कुछ इसमें आता है इट इंक्लिउड इन्डिविज्वाल कन्वर्जिंग विट इच अधर बी इट डारेक्ट कन्वर्जेशन और टेलिफॉनिक और शोशल मीडिया कम्मुनिकेशन देखिए शोशल मीडिया पे आप टेक्स करके भी कम्मुनिकेट करते हैं और फॉन के थरू भी करते हैं या इंटरनेट कॉलिंग के थरू भी करते हैं तो वो भी औरल कम्मुनिकेशन क का ही रुप है ऐप telephone से बात करते हैं वे हेवी और class में जब एक teacher आप से बात करता है वी oral communication है इसके अलावा face-to face communication यानि की यह थोड़ी preorar दो मैं आपको बता दे़ा हूं face-to face communication में meetings lectures conferences interviews और सम examples of oral communication बागी बहुत सच delivery चीजह और communication में आती हैं जब भी आप किसी से मौकिक संवाद करें तो वो सारा औरल कम्यूनिकेशन में आते हैं आए चलते हैं आगे we should know हमें एक चीज जानना बहुत जरूरी है यहां पर आखिर यह जो बोलने की कला है या बोलने की परमपरा है भारतिय संदर्व में इसका बड़ा योगदान रहा और भारत के रिशी मुनी भी इस परंपरा को कई सदियों तक निभाते चले आए उनकी भाषा में इसको वाचन परंपरा कहा जाता है और वाचन परंपरा के अंतरगत इसके अंदर में हम लोग जिस चीज को फॉलो करते हैं या फिर जहां जो हमने पढ़ा है कि रिशी मुनी जिस चीज को फॉलो करते थे वो था कि चीजों को मौकिक रूप में ही कंठस्त कर लिए जाए, याद कर लिए जाए. इंडियाद इंशेंट विज्डम और वेदाज, पुरान और शास्त्र दे वर इनिशली स्पोकन, गिवन औरली और पास्ट वन फॉर्म फॉर्म वन जनरेशन तो अनर्डर. शुचनाओ को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक देने के लिए हमारे रिशी मुनी, मनीशी, औरल कम्मिनिकेशन का प्रियोग करते थे वो शब्दों की साहिता कम लेने की कोशिश किया करते थे तो दोस्तों अभी वक्त हुचला है एक ब्रेक का ब्रेक के बाद हम लोटेंगे और जानेंगे कि ट्रेडिशनल यानि की भारतिये परंपरा के अंदर मौकिक संचार कहां तक गया और किस तरीके से यह एक पूरी परंपरा के रूप में आज भी मौजूद है संचार के अन्य विशे लेकर के मैं फिर आओंगा तब तक के लिए मुझे दीजे इजाजत नमस्कार